नमस्कार दोस्तों आप सभी का Straightzero चैनल पर स्वागत है। दोस्तों मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं एक ऑसम लेक्चर हमारे हाईली इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की सीरीज में। दोस्तों आज के लेक्चर में हम बात कर रहे हैं कुछ हाई प्रोफाइल विजिट्स के बारे में, कुछ ऐसी विजिट्स जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब या फिर प्रेसिडेंट साहब या कुछ फॉरेन डिग्नेटरीज के द्वारा 2018 से 2019 के समय में ली गई हैं। दोस्तों इससे पहले मैं विजिट्स के ऊपर ऑलरेडी एक लेक्चर अपलोड कर चुका हूं जिसमें हम लोगों ने डिस्कस किए थे दिसंबर, नवंबर और अक्टूबर महीने में आने वाली सारी विजिट्स जो हुई थी उन सारी विजिट्स के बारे में बात की थी। आज के लेक्चर में हम प्रीवियस 3 मंथ्स की बात करेंगे, जिसमें हम बात करेंगे आपका सितंबर मंथ होगा, अगस्त मंथ होगा एंड जुलाई मंथ। तो इन 3 महीने में जो भी इंपॉर्टेंट विजिट्स हुई थी उनके बारे में बात करेंगे। दोस्तों अगर आप पुराने साल के पेपर की एनालिसिस अगर आप लोगों ने की हो तो आपको पता चलेगा कि विजिट्स के ऊपर काफी क्वेश्चंस आते हैं। That is why it is important to learn about the visits. दोस्तों ये जो लेक्चर है वैसे तो स्पेशली डिजाइन किया गया है MPPSC के पेपर्स की जो नीड होती है उसको ध्यान में रख के, लेकिन ये लेक्चर्स जो है अगर कोई ऐसा व्यूअर, अगर कोई भी वो गवर्नमेंट Exam जैसे कि यूपीएससी, एसएससी या फिर कोई State PSC के लिए प्रिपेयर कर रहा है तो वो भी इन लेक्चर को देख के लाभ उठा सकता है। दोस्तों ये जो कोर्स है जैसा कि मैंने आपको बताया specially it is for MPPSC, तो स्पेशली ये प्रीलिम्स वाले Exam में सबसे ज्यादा आपको मदद करेगा, लेकिन इक्वली ये आपको मेंस में भी मदद करेगा। कैसे? जो बायलेटरल रिलेशंस के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं तो वहां पर आप इन विजिट्स को साइट कर सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पे और अच्छे मार्क्स फैच कर सकते हैं। दोस्तों ये है MPPSC prelims GS1 का सिलेबस। I hope already आप लोग इससे अवगत होंगे और जिन लोगों को अभी तक इस सिलेबस के बारे में नहीं पता तो please stop this video for a minute over here and go through it. दोस्तों इस स्लाइड पे आप मेरे बारे में देख सकते हैं। मेरा नाम है आलोक गुप्ता, मैंने मैनेट भोपाल से ग्रेजुएशन किया दोस्तों, और मैं 2 बार यूपीएससी मेंस का Exam भी लिख चुका हूं। तो मेरी यही कोशिश है कि जो मेरा लर्निंग एक्सपीरियंस रहा है और जो मैंने नॉलेज गेन की है वो आपके साथ शेयर की जाए। अगर आपको कोई भी डाउट या क्वेरी आती है with regard to this lecture और in regard to your preparation, तो आप अपनी क्वेरीज को मुझसे कभी भी क्लैरिफाई कर सकते हैं, आइदर बाय कमेंट और बाय मेलिंग मी टू। दोस्तों आज का लेक्चर शुरू करने से पहले I just want to give you some heads up कि आपको ये लेक्चर किस तरीके से देखना है। देखिए सबसे पहली बात तो किसने कहां पे कौन सी विजिट की, वो एक सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात। उसके अलावा उस विजिट के दौरान अगर कोई चीज, कोई बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट घटित हुआ है तो आप उसको, उस इवेंट, उस नाम को जरूर याद रखने की कोशिश करना। So these are the two important thing which you need to notice while this lecture. Let's start.
तो दोस्तों आज सबसे पहला जो हमारा इवेंट है, जो सबसे पहली न्यूज है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, तो देखिए ये सितंबर महीने से रिलेटेड है। गवर्नमेंट ने आयुष इंफॉर्मेशन सेल, आयुष क्या होता है वो अभी बताता हूं, इंफॉर्मेशन सेल को सेटअप करने की कोशिश मतलब घोषणा की है रोमानिया में। आयुष होता क्या है? It is Ayurveda, Y for yoga and naturopathy, U for Unani, S for Siddha and H for homeopathy. तो यानी जो हमारा ट्रेडिशनल फॉर्म ऑफ मेडिसिन है उसका एक सेल खोला जाएगा, इंफॉर्मेशन सेल, कहां पर? रोमानिया में जो India की एम्बेसी है, India की जो एम्बेसी है रोमानिया में, वहां पे इसको खोला जाएगा और इसको इनॉग्रेट करेंगे हमारे वाइस प्रेसिडेंट साहब वेंकैया नायडू। तो पेपर में डायरेक्टली पूछ लिया जा सकता है कि आयुष इंफॉर्मेशन सेल कहां पे स्टैब्लिश करने की घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन है हमारे वाइस प्रेसिडेंट एम वेंकैया नायडू के बारे में, जिन्होंने इनॉग्रेट किया है smart city expo India. Smart city mission आप लोगों को पता ही होगा, India में स्मार्ट सिटी मिशन चलाया जा रहा है जिसके तहत 100 स्मार्ट सिटीज स्टैब्लिश की जा रही हैं। तो इसी का एक्सपो चलाया जा रहा है India 2018, कहां पे? जयपुर में। इसको इनॉग्रेट किसने किया? वेंकैया नायडू में। इसके दौरान ये जो कॉन्फ्रेंस है, एक्सपो है, इसमें काफी एक्सपर्ट्स और ग्रुप आएंगे जहां पे डिस्कशंस होंगे किस बात पे कि नई टेक्नोलॉजी को किस तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है, टाउन प्लानिंग को कैसे इंप्रूव किया जा सकता है, कैपेसिटी मैनेजमेंट कैसे एनहांस की जा सकती है, and what are the challenges before the socio economic development and can be tackled. तो ये सारी बातें होंगी इसमें। तो अगर पेपर में ऐसा आता है कि स्मार्ट सिटी एक्सपो 2018 कहां पे हुआ था, so do remember it is happened in Jaipur, और इसको इनॉग्रेट किसने किया था? हमारे वाइस प्रेसिडेंट साहब ने। अगला इवेंट है हमारे दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा के बारे में। दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा, ठीक है। तो दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा है क्या चीज? देखिए ये इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका मेन गोल क्या है? हिंदी लिटरेसी को बढ़ाना ऐसी पॉपुलेशन के बीच में जो कि नॉन हिंदी है, मतलब जो हिंदी नहीं बोलती है उनके बीच में हिंदी को प्रमोट करना, ये इस सभा का मेन क्या कहते हैं ऑब्जेक्टिव है। और स्पेशली सबसे ज्यादा नॉन हिंदी पॉपुलेशन कहाँ पे है? साउथ India में। तो यही इसका दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा। इसका हेडक्वार्टर है चेन्नई में। इसके फाउंडर थे महात्मा गांधी और अन्नी बेसेंट, और ये फाउंड किया गया था 1918 में, 1980 में। तो बस इतना ही याद रखना है कि इसके 100 साल हो गए थे पूरे, तो इसका सेलिब्रेशन इनॉग्रेट किया गया था हमारे प्रेसिडेंट साहब रामनाथ कोविंद के द्वारा। तो याद रखना दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा ये 1918 में बनाई गई थी, किसके द्वारा? महात्मा गांधी एंड एनी बेसेंट के द्वारा। और ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि नॉन हिंदी स्पीकिंग पॉपुलेशन के बीच में हिंदी की लिटरेसी को प्रमोट करना। अगला अगेन इवेंट जो सितंबर महीने से ही है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने world class convention World class convention centre का फाउंडेशन स्टोन रखा कहां पे? द्वारका, दिल्ली में। ठीक है, तो ये एक तरीके से सेंटर है जहां पे क्या हुआ करेंगे, इंटरनेशनल और नेशनल इवेंट्स हुआ करेंगे, मीटिंग्स होंगी, कॉन्फ्रेंस होंगे, एग्जीबिशंस होंगे और ट्रेड शो होंगे। तो पेपर में अगर ऐसा आता है कि India का वर्ल्ड क्लास कन्वेंशन सेंटर कहां पे स्टैब्लिश किया जा रहा है, तो याद रखना ये स्टैब्लिश किया जा रहा है द्वारका, दिल्ली में। ठीक है, अगला इवेंट जो है वो वेंकैया नायडू के बारे में है। वेंकैया नायडू 3 नेशन के टूर पे जा रहे हैं स्पेशली, और जो तीनों कंट्री है वो है सेंट्रल यूरोप की। ठीक है, तो क्या है न्यूज कि वेंकैया नायडू जो है 7 दिन के टूर पे जा रहे हैं सेंट्रल यूरोपियन कंट्री, जिनके नाम है Serbia, Malta and Romania. Serbia, अभी जो मैंने बताया था ना, रोमानिया में आयुष इंफॉर्मेशन सेल को इनॉग्रेट किया इन्होंने वेंकैया नायडू ने, तो ये इस विजिट पे ही गए थे, Serbia, Malta and Romania. Serbia जो है, सर्बिया एक ऐसी कंट्री है जिसने India के जो सिटीजन्स हैं उनके लिए unconditional and open visa policy चालू कर रखी है, unconditional and open visa policy. Malta एक ऐसी कंट्री है जिसने India को मदद की थी जब लिबिया में ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस आया था और उस टाइम पे जो इंडियंस वहां पे फंस गए थे उन इंडियंस को निकालने में माल्टा ने काफी मदद की थी। तो Malta actively cooperated in evacuation of Indians in from Libya in 2011 and 2014। अब सर्बिया, माल्टा और रोमानिया के बारे में कुछ पूछा जा सकता है। जैसे सर्बिया के प्रेसिडेंट का नाम है अलेक्जेंडर वुकी, प्राइम मिनिस्टर है अन्ना बार्नाबिक, कैपिटल है बेलग्रेड, तो सर्बिया की कैपिटल बेलग्रेड और करेंसी दिनार। माल्टा के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है मैरी लुइस सेलेरियो प्रेका कोलेरियो। ठीक है, तो Mary Louise Coleiro Preca. Prime minister है जोसेफ मस्कट, कैपिटल है वेलेटा, क्या है कैपिटल? वेलेटा, करेंसी है यूरो। रोमानिया के बारे में बात करें तो प्रेसिडेंट का नाम है क्लॉस लोहानिस, प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर का नाम है वोरिका डेनेसिला, कैपिटल का नाम है Bucharest and currency is leu. ठीक है, तो प्लीज प्रोनाउंसिएशन हो सकता है गलत है, लेकिन आप प्लीज एक बार इसको जैसे भी आप प्रोनाउंस करना चाहें तो please do it. Prime minister साहब जो हमारे हैं उन्होंने लॉन्च किया है स्वच्छता ही सेवा मूवमेंट। आपको पता है India में स्वच्छ भारत मिशन चल रहा है और इसका एम है कि India को ओपन डेफिकेशन फ्री बनाया जाए 150वीं वर्षगांठ से पहले पहले महात्मा गांधी की, यानी 2 अक्टूबर 2019 से पहले पहले। तो ये जो इसका टारगेट है ओपन डेफिकेशन फ्री बनाने का, इसी के तहत ओपन स्वच्छ भारत मिशन के तहत बहुत सारे छोटे छोटे इवेंट्स चलाए जाते हैं, जैसे स्वच्छता पखवाड़ा, दरवाजा बंद कैंपेन, स्वच्छता ही सेवा मूवमेंट, तो इस तरीके से। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने लॉन्च किया स्वच्छता ही सेवा मूवमेंट।
ये पूरी कंट्री में ऑर्गेनाइज किया जाएगा और ये कब तक चलेगा? 2019 तक चलेगा। इसमें क्या किया जाएगा, एक तरीके से लोगों को सेंसिटाइज किया जाएगा regarding the cleanliness and hygiene. तो क्या है, स्वच्छता ही सेवा मूवमेंट। अगला जो इवेंट है it is about the Sushma Swaraj. Sushma Swaraj हमारी एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं, तो ये रशिया की विजिट पे जाने वाली थी, सितंबर महीने में गई थी मतलब, ठीक है। 2 दिन की ये विजिट थी। इस विजिट के दौरान इन्होंने को चेयर किया 23rd India Russia inter governmental commission on technical and economic cooperation with Yuri Borisov. Yuri Borisov के साथ बैठ के इन्होंने ये एक तो चेयर किया, उसके अलावा इन्होंने वहां पे डिस्कस किया कि जो रशिया के प्रेसिडेंट साहब व्लादिमीर पुतिन आने वाले हैं India, किसके लिए, इंडो रशियन एनुअल समिट के लिए, तो उसके बारे में भी इन्होंने डिस्कशन किया। तो सुषमा स्वराज कहाँ पे गई थी? रशिया गई थी, do remember. अगला इवेंट का किसके बारे में? आयुष भारत सेंटर के बारे में है। आपको पता होगा India में आयुष्मान भारत स्कीम चल रही है, Ayushman Bharat scheme, national health protection scheme, जिसके तहत 5 लाख का इंश्योरेंस हर एक फैमिली को हर एक साल के लिए दिया जा रहा है, राइट। और ऐसी 10 करोड़ फैमिलीज को दिया जा रहा है India में। तो ये आयुष्मान भारत स्कीम, तो इसी स्कीम को और ज्यादा इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करने के लिए आयुष्मान भारत कॉल सेंटर को इनॉग्रेट किया गया। कहां पे इनॉग्रेट किया गया? बेंगलुरु में, ठीक है। तो याद रखना, बेंगलुरु में आयुष्मान भारत कॉल सेंटर को इनॉग्रेट किया गया। इसमें English और हिंदी में पहले स्टार्टिंग में इंफॉर्मेशन दी जाएगी और बाद में फिर 9 रीजनल लैंग्वेजेस में प्रोवाइड की जाएगी। So please do remember. अगला इवेंट जो है वो रामनाथ कोविंद के द्वारा है, इनके बारे में है। ये कहाँ पे गए थे? किजेच रिपब्लिक, किजेच रिपब्लिक गए थे। और किजेच रिपब्लिक गए थे तो बस ये इनकी विजिट के बारे में याद रखना है। और उसके अलावा आपको यहाँ पे ये भी याद रखना है कि वहां पे ये वहां जो किजेच रिपब्लिक के प्रेसिडेंट है मिलोस जीमान, उनसे मिले थे ये वहां पे, ठीक है। तो याद रखना कहाँ पे गए थे ये? किजेच रिपब्लिक गए थे। चाइना गए थे। अभी झारखंड के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो कहाँ पे गए थे? चाइना। और उनको वहां पे उन्होंने इनवाइट किया है कि वो झारखंड में आए और फूड प्रोसेसिंग समिट में पार्टिसिपेट करें। तो झारखंड के चीफ मिनिस्टर का नाम है रघुबर दास, ये रहा इनका फोटो। तो कौन है झारखंड के चीफ मिनिस्टर? रघुबर दास। ये कहाँ पे गए थे? चाइना, 4 दिन के लिए। वहां पे इन्होंने उनको इनवाइट किया है कि वो आए और यहाँ पे पार्टिसिपेट करें फॉर फूड प्रोसेसिंग समिट में, ठीक है। अगला इवेंट जो है अगेन सितंबर महीने से रामनाथ कोविंद जी 3 नेशन के टूर पे गए थे। तो जैसे अभी मैंने बताया था कि ये वहां पे किजेच रिपब्लिक में उनके जो प्रेसिडेंट साहब हैं मिलोस जीमान, उनसे मिले थे। तो ये उसी के बारे में है कि देखिए 8 दिन की विजिट है, 8 दिन का टूर था इनका, और ये 3 कंट्री पे गए थे, Cyprus, Bulgaria and Czech Republic. Cyprus, Bulgaria and Czech Republic, ठीक है। सिप्रस की अगर बारे में देखें तो ये 8th largest investor है India के लिए। सिप्रस के प्रेसिडेंट का नाम है निकोस एनेस्तासियादिस, बल्गेरियन प्रेसिडेंट का नाम है राडेव एंड प्राइम मिनिस्टर का नाम है वियोको वॉरिसोव, और किजेच के प्रेसिडेंट का नाम है Milos Zeman and prime minister का नाम है एंड्रेस बेबिस, प्लीज 2-3 बार रिवाइज कर लेना, अपने आप याद हो जाएगा। सिप्रस के president Nikos Anastasiades, Bulgarian president का नाम है रादेव एंड प्राइम मिनिस्टर का नाम है ब्योको बोरिसोव, किजेच प्रेसिडेंट का नाम है Milos Zeman and prime minister का नाम है एंड्रेस बाबिस। ठीक है, तो हमारे रामनाथ कोविंद जी तीन नेशन, कौन कौन से तीन नेशंस पे गए थे याद रखना, एक है आपका सिप्रस, दूसरा है बल्गारिया, तीसरा है किजेच रिपब्लिक। ठीक है, तो आगे चलते हैं। अगला इवेंट है हमारे नरेंद्र मोदी के साहब के बारे में। उन्होंने India पोस्ट पेमेंट बैंक का लॉन्च किया। ठीक है, आपको पता है पेमेंट बैंक क्या होते हैं, ये डिफरेंशियल बैंक होते हैं। डिफरेंशियल बैंक मतलब ये कुछ स्पेशल टाइप की सर्विसेज ही दे सकते हैं, ये यूनिवर्सल बैंक से अलग होते हैं। यूनिवर्सल बैंक सारे बैंकिंग ऑपरेशन चला सकते हैं, लेकिन पेमेंट बैंक क्या कर सकते हैं, ये देखिए, ये रेमिटेंसेस service वगैरह प्रोवाइड कर सकते हैं, ये लोन नहीं दे सकते और ये क्रेडिट कार्ड इश्यू नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये इनके ऊपर मेन लिमिट होती है। इनके अंदर अगर कोई यूजर का अकाउंट है तो वो 1 लाख रुपए तक का डिपॉजिट कर सकता है। ये सारी बातें होती हैं। तो इसी में अब आपको पता होगा India में जो पोस्टल सिस्टम है वो उसका नेटवर्क सबसे बड़ा है, तो इसी को इस्तेमाल करने के लिए अब पोस्ट ऑफिस को कन्वर्ट किया गया पेमेंट बैंक के तौर पर। तो बस यही न्यूज है और इसी को इनॉग्रेट किया हमारे नरेंद्र मोदी साहब ने। सुषमा स्वराज जो हमारी एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर है, इन्होंने जयपुर फुट कैंप को इनॉग्रेट किया। कहां पे? वियतनाम की कैपिटल हनोई में। जयपुर फुट कैंप एक्चुअली ये क्या है, इसमें प्रोवाइड किए जा रहे हैं प्रोस्थेटिक लिम्स, मतलब ऐसे हाथ पैर जो कि नकली है। बहुत सारे विकलांग लोग होते हैं तो उनके लिए प्रोस्थेटिक लिम्ब को प्रोवाइड किया जाएगा इस जयपुर फुट कैंप के माध्यम से। ठीक है, तो ये अभी कहाँ पे गई थी, 4 दिन के टूर पे गई थी और जिसमें इन्होंने 2 कंट्रियों को घूमा, एक वियतनाम और दूसरा कंबोडिया, वियतनाम एंड कंबोडिया। ठीक है, तो वहां पे India ने वियतनाम में क्या किया, 500 वियतनामीज बेनिफिशियरी को प्रोस्थेटिक लिम्ब प्रोवाइड किए। उसके अलावा इससे पहले क्या हुआ था, जब मैंने इससे पहले वाले लेक्चर में आपको बताया था, यही सेम जयपुर फुट कैंप लगाया गया था म्यांमार में। ठीक है ना, म्यांमार और वियतनाम में। तो अब ये हो गया। उसके अलावा और अब मैंने यहाँ पे और आपको क्या याद रखना है, जयपुर बेस्ड भगवान महावीर विकलांग सहायता समिति has started an artificial fitness camp. तो अच्छा, ऑलरेडी it is discussed. अगला इवेंट है आपके नरेंद्र मोदी जी के बारे में और इन्होंने बहुत सारे प्रोजेक्ट को इनॉग्रेट किया है। कहाँ पे? जूनागढ़ गुजरात में। So it is not that important but still you can remember it. Next event it is about the Ramnath Kovind, हमारे प्रेसिडेंट साहब के बारे में। इन्होंने इनॉग्रेट किया है इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्क्लेव, कहाँ पे? न्यू दिल्ली में। तो पेपर में डायरेक्टली पूछ लिया जा सकता है इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्क्लेव कहाँ पे क्या कहते हैं इनॉग्रेट किया गया, तो it is in New Delhi. ठीक है, और इसकी थीम क्या थी? Buddha path the living heritage. इसमें क्या किया जाएगा, इसमें शोकेस किया जाएगा बुद्धिस्ट हेरिटेज को जो कि India में है, और उसके अलावा इसकी मदद से टूरिज्म को भी प्रमोट किया जाएगा बुद्धिस्ट साइट्स पे। ठीक है, तो क्या है, इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्क्लेव को इनॉग्रेट किया गया। कहां पे इनॉग्रेट किया गया?
दिल्ली में। This is about the कि हमारे जो रामनाथ कोविंद जी हैं, इन्होंने 7 नए गवर्नर्स को अपॉइंट किया है। ये 7 नए गवर्नर कहाँ कहाँ के हैं? बिहार, हरियाणा, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, सिक्किम, मेघालय एंड त्रिपुरा। तो बस आप इनके नाम ही याद रख लीजिए, पेपर में डायरेक्टली पूछ लिया जा सकता है who is the new governor of Jammu and Kashmir, तो it is Satyapal Malik. Meghalaya के तथागत रॉय, बिहार लालजी टंडन, सिक्किम के गंगा प्रसाद, त्रिपुरा के कप्तान सिंह सोलंकी, हरियाणा के सत्यदेव नारायण आर्या, उत्तराखंड के बेबी रानी मौर्य, बेबी रानी मौर्य। अगेन एक बार रिपीट कर देता हूं, जम्मू कश्मीर सत्यपाल मलिक, मेघालय तथागत रॉय, बिहार लालजी टंडन, सिक्किम गंगा प्रसाद, त्रिपुरा कप्तान सिंह सोलंकी, हरियाणा सत्यदेव नारायण आर्या एंड उत्तराखंड बेबी रानी मौर्य। आगे चलते हैं। अगला इवेंट जो है वो है क्या किया जाता है कि सौर्य, मतलब अभी क्या हुआ था, जो हमारे रामनाथ कोविंद जी हैं उन्होंने, ये एक्चुअली अगस्त की न्यूज है, तो यानी 15 अगस्त निकला था इसी के आसपास। तो उस टाइम पे क्या किया जाता है, बहुत सारे मेडल्स वगैरह दिए जाते हैं, सेना मेडल्स और क्या कहते हैं गैलेंट्री awards, तो ये सारी चीजें दी जाती हैं। तो इसी के बारे में है। इसी जो ये इवेंट चल रहा था उसके दौरान वायु सेना मेडल दिया गया group captain Abhishek Sharma, squadron leader Parnon Desmond और सार्जेंट कौन शशिधर पी प्रसाद को दिया गया। तो ये आप डिटेल में न्यूज हम लोगों ने डिस्कस की थी। अगर आप लोगों ने मेरे अगस्त के करंट अफेयर को देखा होगा तो वहां पे हम इसको ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। So please go and discuss see over there. अगला इंपॉर्टेंट इवेंट है कोलंबिया के नए प्रेसिडेंट के बारे में। इवान डूके कोलंबिया के नए प्रेसिडेंट बन गए और ये कोलंबिया के 60वें प्रेसिडेंट है। कोलंबिया की कैपिटल की बात करें तो वो है बोगोता, और यहाँ पे करेंसी चलती है कोलंबियन पेसो, कोलंबियन पेसो। अगला इवेंट है हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के बारे में, जिन्होंने एड्रेस किया world fuel day conference, world fuel day conference, ठीक है, world biofuel day conference. Biofuel day, world biofuel day observe किया जाता है हर साल अगस्त 10 को, और इस दिन ये दिखाया जाता है कि किस तरीके से जो नॉन फॉसिल फ्यूल्स होते हैं, देखिए फॉसिल फ्यूल क्या होते हैं, जैसे कि कोल, पेट्रोल, डीजल, ये होते हैं फॉसिल फ्यूल्स। तो नॉन फॉसिल फ्यूल यानी जो ये नहीं है, ठीक है, तो इनकी इंपॉर्टेंस को दर्शाया है और ये बताया कि इनको किस तरीके से हम लोग एक फ्यूल के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये होता है अगस्त 10 को, तो याद रखना क्या है, world biofuel day, August 10, August 10 is world biofuel day. अगला इवेंट है हमारे वेंकैया नायडू जी के बारे में। इन्होंने ये बताया कि एग्रीकल्चर को डाइवर्सिफाई करने की जरूरत है in order to improve the nutrition level of the food crops. तो अगर आप लोगों ने थोड़ा सा भी इन्वायरमेंट या ज्योग्राफी पढ़ा होगा तो you must understand कि ये क्या बात कहना चाह रहे हैं, ठीक है। कि देखिए डाइवर्सिफिकेशन ऑफ क्रॉप से क्या होता है कि एक तो देखिए सॉइल की जो बियरिंग कैपेसिटी होती है वो भी इंपॉर्टेंट, मतलब वो भी इंप्रूव होती है। उसके अलावा क्रॉप रोटेशन से अच्छी यील्ड भी मिलती है, ठीक है। तो उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है वो ये है कि वेंकैया नायडू ने national consultation on leveraging agriculture for nutrition को इनॉग्रेट किया था। कहाँ पे? MS Swaminathan foundation, और ये कहाँ पे है? चेन्नई में है।
बस ये इंपॉर्टेंट बात है। Next important event it is about the prime minister Modi ji ने कुछ कहा था। Actually prime minister Modi ji तीन अफ्रीकन देशों के टूर पे गए थे, तो ये उसी के रिगार्ड में न्यूज है and it is from the July month. तो इसी के दौरान इन्होंने ये कहाँ पे गए थे, युगांडा में गए थे, रवांडा में गए थे और शायद केन्या में गए थे। तो इन्होंने बोला इस विजिट के दौरान कि जो युगांडा है वो पर्ल है अफ्रीका का, क्या है, मोती है अफ्रीका का। और इन्होंने वहां पे ये भी बात की कि there is actually it is highly important that both the nations should develop their क्या कहते हैं capabilities and cooperation in order to combat terrorism and extremism in Africa. उसके अलावा India ने जो है युगांडा को 205 मिलियन डॉलर का लोन भी दिया फॉर इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड को डेवलपमेंट के लिए। उसके अलावा India ने वहां पे होस्ट किया, या सॉरी India ने ये बोला है कि वो वहां पे बिल्ड करेंगे गांधी हेरिटेज सेंटर। ठीक है, गांधी हेरिटेज सेंटर India कहां पे बिल्ड कर रहा है, युगांडा में। युगांडा में India क्या डेवलप कर रहा है, Gandhi heritage centre. Again here it is about the Uganda still. तो जैसा कि मैंने बताया कि नरेंद्र मोदी जी जब युगांडा की विजिट पे गए थे वहां पे 4 एग्रीमेंट भी साइन हुए हैं। वो 4 एग्रीमेंट है डिफेंस कोऑपरेशन से रिलेशन में, वीजा एग्जेम्पशन से, कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम के रिगार्ड में और मिलिट्री मटेरियल टेस्टिंग लेबोरेटरी के बारे में। ठीक है, तो ये 4 भी एग्रीमेंट साइन हुए, आपको याद रखना है। उसके अलावा इंडियन गवर्नमेंट ने युगांडा को कैंसर थेरेपी मशीन दी। उसके अलावा वहां पे और भी कुछ सेरेमोनियल रिसेप्शंस वगैरह हुए। युगांडा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें याद कर लेते हैं। जैसे युगांडा के प्रेसिडेंट का नाम है योरी मुसेवेनी, योरी मुसेवेनी, और प्राइम मिनिस्टर का नाम है रुहाकाना रुगंडा। करेंसी है Ugandan shilling and capital is Kampala. तो युगांडा की कैपिटल क्या है? कंपाला। युगांडा की कैपिटल is Kampala. Uganda की कैपिटल क्या है? कंपाला। और करेंसी क्या है? Ugandan shilling. President का नाम योरी मुसेवेनी, प्राइम मिनिस्टर का नाम रुहाकाना रुगंडा। अगेन अभी हमने युगांडा के बारे में बात की थी। Now we are going to talk about the Rwanda. Rwanda के प्रेसिडेंट पाउल कागमे, सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात, रवांडा के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? पाउल कगामे। तो India और रवांडा के बीच में एक एग्रीमेंट साइन हुआ है related to industrial and agriculture development. उसके अलावा प्राइम मिनिस्टर मोदी ऐसे पहले प्राइम मिनिस्टर India के जो रवांडा की विजिट पे गए थे। इन्होंने ये भी बोला कि रवांडा में India अपना एक मिशन खोलेगा, एक तरीके से ये समझ लीजिए एम्बेसी ओपन करेगी। उसके अलावा India ने रवांडा को 2 लाइन ऑफ क्रेडिट दी है, एक दी है 100 मिलियन डॉलर की for the development of special economic zone and industrial park, और दूसरी दी है 100 मिलियन डॉलर की for the development of agriculture in Rwanda. So here you can see how India is helping African countries to develop. ठीक है ना।
अगला event it is about the Rwanda again. तो रवांडा में जो रवांडा के पॉल कागमे प्रेसिडेंट हैं, इनका एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है जिसका नाम है ग्रिंका। पेपर में पूछा जा सकता है ग्रिंका क्या है। ये एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है रवांडन प्रेसिडेंट का। ग्रिंका के तहत क्या किया जाता है, हर एक पुअर फैमिली को एक काऊ दी जाती है और ये 2006 से चालू है रवांडा में। तो इसी के दौरान जब हमारे मोदी साहब भी गए थे तो उन्होंने भी 500 काऊ गिफ्ट की है, 500 काऊ गिफ्ट की थी वहां के लोगों को, ठीक है। उसके अलावा तीसरा जो कंट्री जब ये गए थे अफ्रीकन कंट्रीज में, तो तीसरी कंट्री थी South Africa. Now I remember, तो तीसरी country South Africa. South Africa में क्या था, ब्रिक्स की समिट थी। ब्रिक्स एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, आपको पता है, जो साउथ साउथ कोऑपरेशन को प्रमोट करती है। तो वहां पे ये गए थे, कहां पे, साउथ अफ्रीका में। तो यहाँ पे देखिए ये उसी के बारे में पूरा आपको दे दिया है कि नरेंद्र मोदी साहब जुलाई में 5-6 दिन के लिए कहां पे गए थे, Rwanda, Uganda and South Africa. South Africa में था 10वां एडिशन ब्रिक्स समिट का, और वो भी जोहान्सबर्ग में, पेपर में पूछा जा सकता है। उसके अलावा ये रवांडा, युगांडा और साउथ अफ्रीका के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट का नाम है सिरिल रामाफोसा, करेंसी है रांड, साउथ अफ्रीका की कैपिटल है Cape Town, Pretoria and Bloemfontein. उसके अलावा युगांडा के प्रेसिडेंट का नाम है Yoweri Museveni, prime minister Ruhakana Rugunda and currency is Ugandan shilling and capital is Kampala. Rwanda के प्रेसिडेंट का नाम है Paul Kagame, prime minister is Anastase Murekezi, currency is Rwandan franc and capital is Kigali. Another important event it is about the South Korean president जिनका नाम है मून जेई। क्या है? Moon Jae in. तो मून जे इन दिल्ली आए थे 4 दिन की विजिट पे, 4 दिन की। यहाँ पे जब वो आए तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट इश्यूज डील किए गए, जैसे कि कोरियन पेनिनसुला के बारे में बात की गई। आपको पता होगा नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया में बड़ी दिक्कत है, तो उसी के रिलेटेड में बात हुई। उसके बाद कुछ बातें हुई ट्रेड और डिफेंस कोऑपरेशन को एनहांस करने की और कुछ नए ऐसे एवेन्यूज को ओपन करने की, सो that bilateral partnership को और ज्यादा स्ट्रेंथन किया जा सके। So it is about the South Korean president Moon Jae who visited India for a 4 day. Now it is again from the July and it is about the Bhutan prime minister Dasho Tshering के बारे में। दसो शेरिंग तोबगे जो थे वो 3 दिन की विजिट पे आए थे India में। क्या है नाम प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है भूटान के? दशो शेरिंग तोबगे। अब तो खैर बदल गए हैं, अब ये नहीं रहे। अच्छा यही तो है, शेरिंग तोबगे ही है। तो ये आए थे India, ठीक है। और बात की गई कि किस तरीके से India और जो क्या कहते हैं India और भूटान है उसके रिलेशन को और ज़्यादा स्ट्रेंथन किया जा सकता है। अगर भूटान के बारे में देखें तो भूटान की कैपिटल है थिम्पू, रिलीजन है Buddhism and Hinduism, official language है Dzongkha and currency Ngultrum.
ठीक है, NUGULTRUM, ठीक है। तो प्लीज याद रखना भूटान के प्राइम मिनिस्टर दसो शेरिंग टॉपगे आए थे India की विजिट पे। तो इसी के साथ दोस्तों ये लेक्चर समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं that every one of you must have learned a lot from this lecture. If it is so then please don't forget to share this lecture with your friend and family, and if you find any query or doubt तो you can ask me either on mailing on to this number, or you can call on to this number, or you can comment. If you have any suggestion to improve this learning experience, you can give your suggestions. Your suggestions are welcome. You can request videos on any of the topic if you are finding it difficult. Thank you for watching this video for patiently, and all the very best for your preparation. मिलेंगे next lecture में. Till then, das vidaniya.
Yeah.